अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले की वीडियो में हमने सातवीं जमात मज़मून रियाज़ी का पंद्रहवा सबक, इस सबक में औसत किस तरह मालूम करेंगे ये समझे हैं। आइए अब मश्की सेट चौपन का दूसरा, तीसरा और चौथा सवाल हल करते हैं। सवाल दिया हुआ है, स्कूल के सालाना गैदरिंग में अपनी मदद आप महिला बचत गट ने अपनी खुर्दनोश की दुकान लगाई। हर घंटे में फ़रोख्त होने से हासिल होने वाली रकम नौ सौ साठ रुपये, आठ सौ तीस रुपये, नौ सौ पैंतालीस रुपये, आठ सौ रुपये, आठ सौ सैंतालीस रुपये और नौ सौ सत्तर रुपये इस तरह हैं। तो फ़ी घंटा फ़रोख्त हुई रकम का औसत मालूम कीजिए। यहाँ पर स्कूल में एक सालाना गैदरिंग थी, उसके अंदर महिला बचत गट ने अपनी चीज़ें फ़रोख्त करने के लिए दुकान लगाई और हर घंटे में उनकी जितनी गिराकी हुई, आम ज़ुबान में जिसे कहेंगे, यानी जितनी चीज़ें फ़रोख्त हुई उसकी यहाँ पर कीमतें दी हुई है हर घंटे की। तो हमें इसका Average औसत मालूम करना है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं औसत फ़रोख्त ये बराबर होगा कुल फ़रोख्त, यानी कुल टोटल जो है कितनी फ़रोख्त हुई वो, और उसे तकसीम करेंगे हम कुल घंटों की तादाद, यानी कुल कितने घंटे हैं वो, एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे की यहाँ पर फ़रोख्त दी गई है। अब आइए कीमतें रख देते हैं। सबसे पहले कुल फ़रोख्त, कुल फ़रोख्त में नौ सौ साठ रुपये जमा आठ सौ तीस जमा नौ सौ पैंतालीस जमा आठ सौ जमा आठ सौ सैंतालीस जमा नौ सौ सत्तर बटे यानी तकसीम करना है घंटे की कुल तादाद एक दो तीन चार पाँच छः, यानी इसे छः से तकसीम करना है। अब यहाँ पर नौ सौ साठ जमा आठ सौ तीस जमा नौ सौ पैंतालीस जमा आठ सौ जमा आठ सौ सैंतालीस जमा नौ सौ सत्तर, इनकी जमा करते हैं तो जवाब आता है पाँच हज़ार तीन सौ बावन। इसे हम छः से तकसीम कर देंगे। पाँच हज़ार तीन सौ बावन को छः से तकसीम करने पर जवाब आएगा आठ सौ बयानवे रुपये। यानी हर घंटे में जो गिराकी हुई, यानी जो चीज़ें फ़रोख्त हुई, तो उससे उन्हें औसतन हासिल होने वाली रकम आठ सौ बयानवे रुपये है। यहाँ पर हम लिख देंगे औसत फ़रोख्त फ़ी घंटा आठ सौ बयानवे रुपये थी। आइए तीसरा सवाल हल करते हैं। विदर्भ में पाँच साल में हुई बारिश ज़ैल में दी हुई है। इस मोतियात की बिना पर पाँच साल में हुई बारिश का औसत मालूम कीजिए। यहाँ पर पाँच साल में जो बारिश हुई है वो मिलीमीटर में दी हुई है, इसका हमें औसत मालूम करना है। तो हम यहाँ लिख देते हैं औसत बारिश ये बराबर होंगी कुल बारिश मिलीमीटर में बटे सालों की कुल तादाद। यहाँ पर जितने साल बारिश हुई वहाँ पर हमें दिया हुआ है पाँच साल। अब यहाँ पर हम हल करते हैं कुल बारिश। सबसे पहले 900 मिलीमीटर जमा 650 मिलीमीटर जमा।
450 मिलीमीटर जमा 733 मिलीमीटर जमा 400 मिलीमीटर तकसीम सालों की तादाद पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच यहाँ दिया हुआ ही है। अब इनकी हम जमा कर देंगे, 900 जमा 650 जमा 450 जमा 733 जमा 400, जवाब आएगा 3133। इसे पाँच से तकसीम करते हैं तो जवाब आता है छः सौ छब्बीस आशरिया छः। यहाँ पर हम लिख देंगे छः सौ छब्बीस आशरिया छः मिलीमीटर। जवाब लिख देते हैं, औसत बारिश छः सौ छब्बीस आशरिया छः मिलीमीटर हुई। इस तरह से ये तीसरा सवाल हल करना है। आइए चौथा सवाल देखते हैं। एक किसान ने जानवरों की खुराक के बोरे खरीदा, उनके औज़ान किलोग्राम में ज़ैल में दिए हुए हैं, तो उन बोरों का औसत वज़न मालूम कीजिए। यहाँ पर किसान ने जानवरों की खुराक के लिए जो ग़िज़ा ख़रीदा बोरे, उनका यहाँ पर वज़न दिया हुआ है, हमें इसका औसत मालूम करना है। हम लिख देंगे औसत वज़न ये बराबर होगा तमाम बोरों का वज़न किलोग्राम में बटे बोरों की तादाद। अब यहाँ पर हम तमाम बोरों के वज़न की जमा कर देंगे। उनचास आशरिया आठ जमा उनचास आशरिया सात जमा उनचास आशरिया पाँच जमा उनचास आशरिया तीन जमा पचास जमा अड़तालीस आशरिया नौ जमा उनचास आशरिया दो जमा अड़तालीस आशरिया आठ और बोरों की कुल तादाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ बोरे हैं तो आठ से तकसीम कर देंगे। अब यहाँ पर वज़न की जमा करने पर जवाब आएगा तीन सौ पंचानवे आशरिया दो। इसे आठ से तकसीम करना है। तीन सौ पंचानवे आशरिया दो को आठ से तकसीम करते हैं तो जवाब आता है उनचास आशरिया चार किलोग्राम। तो यहाँ पर हम जवाब लिख देते हैं, बोरों का औसत वज़न उनचास आशरिया चार किलोग्राम है। इस तरह से ये मश्की सेट के सवालात हल करना है। इंशाअल्लाह इसके बाद के वीडियो में हम ताद्दुदी जदवल किस तरह तैयार करते हैं ये समझेंगे। अल्लाह हाफिज़।